दोस्तों आज हम लोग JavaScript का एक और नया टॉपिक जिसका नाम है IIFE, राइट, उसको देख रहे हैं। IIFE IIFE यानी immediately invoke function expression, right, is a JavaScript function that run as soon as is defined. यानी कि फंक्शन को डिफाइन करना और रन कर देना, यही होता है IIFE, राइट। बेसिकली ये एक पैटर्न है, है ना, और इसका सिंटेक्स कुछ इस तरीके से होता है। हमको हमारे पूरे कोड को, जैसे ये हमारा पूरा कोड है, इसको हमको एक फंक्शन के अंदर रैप करना है और उस फंक्शन को कॉल कर लेना है। तो ये होता है IIFE। अभी क्वेश्चन उठता है कि IIFE की जरूरत हमें क्यों पड़ी, है ना, IIFE की जरूरत हमें क्यों पड़ी, क्या प्रॉब्लम थी जिसके वजह से IIFE का कंसेप्ट आया। तो हम लोग पहले उस प्रॉब्लम को देखते हैं, उस प्रॉब्लम को समझते हैं कि क्यों IIFE की जरूरत है, क्यों IIFE डिजाइन पैटर्न हमको यूज करना चाहिए एक अच्छी प्रोग्रामिंग के लिए, एक एक बेस्ट प्रैक्टिस है ये, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं हमारे कोड के ऊपर और वहां पे हम लोग देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो मैं ये ओपन करता हूं JSBin, राइट। अभी यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ मैंने एक प्रोग्राम लिखा, यहाँ मैंने एक वेरिएबल बनाया, यहाँ मैंने एक फंक्शन बनाया ग्रिड, ठीक है। यहाँ एक फंक्शन मैंने ग्रिड बनाया और यहाँ पर वेरिएबल में मैंने msg is equal to ये एक मैसेज वेरिएबल बनाया, यहाँ कंसोल लॉग किया और यहाँ पे ग्रिड को कॉल किया मैंने, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि इसको रिजल्ट को क्लियर किया और रन किया, तो यहाँ इसका आउटपुट आ रहा है गुड नाइट टू यू और हाय। ये ये आउटपुट कैसे आ रहा है? ये आउटपुट एक तो ग्रिड फंक्शन के वजह से आ रहा है और दूसरा कंसोल डॉट लॉग में, ये वाला कंसोल डॉट लॉग में इस मैसेज का जो रिजल्ट है वो प्रिंट हो रहा है, ठीक है। यानी कि प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि आपके जो वेरिएबल है, आपके जो फंक्शन है, ये जो आप ग्लोबल यहाँ आपने लिखा है console dot log MSG global में, तो ये पूरे प्रोग्राम में आपका एक्सेसिबल है। ये आपके प्रोग्राम की सिक्योरिटी के लिए क्वेश्चन मार्क है कि यहाँ पे आपका जो वेरिएबल है वो विंडो ऑब्जेक्ट के पास, ग्लोबल ऑब्जेक्ट के पास एक्सेसिबल होगा। तो इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं? इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं IIFE की मदद से। तो IIFE क्या बोलता है, हम लोग IIFE पे चलते हैं। तो IIFE IIFE का जो सिंटेक्स है वो क्या है, IIFE का ये है कि आप पहले इसको Function Expression में कन्वर्ट कीजिए और फिर उसको कॉल कर दीजिए, ठीक है। तो फंक्शन एक्सप्रेस में कन्वर्ट करना पड़ेगा और हमको प्रोग्राम को कॉल करना पड़ेगा, तो हमारा जो IIFE है वो काम करेगा। और हमारा जो वेरिएबल हमने यहाँ पे देखा था, हमने यहाँ पे देखा था कि हमारा जो वेरिएबल यहाँ पे ग्लोबल एक्सेस हो रहा है वो एक्सेस नहीं हो पाएगा। तो इस पूरे मेथड में हमको सबसे पहले इसको एक फंक्शन बनाना पड़ेगा, Function Expression बनाना पड़ेगा और फिर उस फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इस पूरे कोड को, है ना, पहले तो ये कंसोल डॉट लॉग हटाता हूँ। हमने यहाँ पे देख लिया कि कंसोल डॉट लॉग में जो हमारा एमएसजी वेरिएबल है वो एक्सेस हो रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। ये मैसेज के अंदर का वेरिएबल तो एक्सेस हो रहा है, लेकिन जो ग्लोबल स्पेस में जो वेरिएबल है वो एक्सेस हो रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए मैं ये बना देता हूँ एक फंक्शन। मैं इस पूरे कोड को एक फंक्शन के अंदर डाल देता हूँ। सबसे पहले तो मुझे एक पूरे कोड को एक फंक्शन के अंदर कर देना है, तो मैंने इस पूरे कोड को एक फंक्शन के अंदर कर दिया, ठीक है। अब ये क्या बना, ये बना है एक फंक्शन, ये जो है वो एक फंक्शन है और मुझे बनाना है Expression. तो मुझे इस फंक्शन को Expression में कन्वर्ट करना होगा। तो फंक्शन को Expression में कन्वर्ट कैसे करते हैं, यहाँ पे मैं लगा देता हूँ पैराथेसिस। इस पूरे फंक्शन को मैं पैराथेसिस में कर देता हूँ, तो ये फंक्शन जो है वो Expression में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अभी फंक्शन, ये Expression बन गया, फंक्शन बन गया। अब मुझे क्या करना है, इस फंक्शन को कॉल करना है। तो फंक्शन कॉल कैसे करते हैं, फंक्शन कॉल इस तरीके से देते हैं, पैराथेसिस लगा के। तो ये फंक्शन मैंने कॉल कर दिया है। तो अब क्या हुआ, ये जो पूरा फंक्शन है मेरा, ये पूरा फंक्शन जो है IIFE के पैटर्न में कन्वर्ट हो गया। मैंने क्या किया, पहले सबसे पहले फंक्शन बनाया, फिर Function Expression बनाया और फिर उस फंक्शन को मैंने यहाँ कॉल कर लिया, ठीक है। तो ये IIFE में कन्वर्ट हो गया। अब अगर मैं इस फंक्शन को रन करता हूं तो ये तो एक्सेसिबल है, लेकिन अगर मैं इस ग्लोबल एरिया में, ग्लोबल एरिया में मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूं और एमएसजी को एक्सेस करता हूं जो कि पहले एक्सेसिबल था, ठीक है। अब मैं एक्सेस करने जाऊंगा तो यहाँ पे आ जाएगी एरर। ये एरर क्या बोल रहा है कि MSG is not defined. ये एमएसजी अब एक्सेसिबल नहीं होगा। अगर मैं इस ग्लोबल एरिया में भी एमएसजी को लूंगा तो एमएसजी नॉट डिफाइंड का एरर आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि अब मेरा जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा वो इसी फ़ंक्शन के, इसी फ़ंक्शन का जो एग्जीक्यूशन एरिया है है ना, इसी में एग्जीक्यूट होगा, ग्लोबल स्पेस में नहीं होगा। ठीक है, कुछ लोग बोलते हैं कि इस पूरे फ़ंक्शन को एक फ़ंक्शन में बना दो और फिर उस फ़ंक्शन को कॉल कर लो। तो आप जब फ़ंक्शन कॉल करोगे तो फ़ंक्शन कॉल कहाँ करोगे, ग्लोबल एरिया में करोगे ना, तो वो सही नहीं है। आपको इसी तरीके से इस पूरे कोड को IIFE में कन्वर्ट कर देना है। इससे आपके प्रोग्राम की सिक्योरिटी और वल्नरेबिलिटी का चांस नहीं होगा, क्योंकि कोई भी ग्लोबल वेरिएबल आप सिस्टम एक्सेस नहीं कर पाएगा। कोई भी कंसोल लॉग भी कोई करेगा आपके प्रोग्राम पे आके, आपकी एप्लीकेशन में आके, तो भी वो ग्लोबल वेरिएबल को एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो ये था IIFE पैटर्न।